नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। टॉपिक आपका जुड़ा हुआ है Iran Israel war को लेकर के, क्योंकि हाल ही में खुफिया एजेंसी ने कहा है कि 12 या 13 तारीख के बीच में यहाँ पर युद्ध शुरू हो सकता है, दोनों के मध्य हमला हो सकता है। इसी बीच यहाँ पर चीन ने खुल करके Iran का सपोर्ट किया है, वहीं अमेरिका जो है वो इसराइल का साथ दे रहा है। इस बीच यहाँ पर महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि भारत यहाँ पर किसका साथ देने वाला है और भारत को यदि ये युद्ध शुरू होता है तो किन किन समस्याओं से होकर के गुजरना पड़ेगा। यदि भारत की बात की जाए तो Iran और इसराइल दोनों के साथ ही भारत के संबंध अच्छे हैं, साथ ही साथ व्यापारिक संबंध जो हैं वो भी ग्रो कर रहे थे। क्रूड ऑयल की बात की जाए तो भारत 85% तक निर्भर है, तो यहाँ पर चिंता का विषय बन जाता है भारत के लिए कि युद्ध की स्थिति में भारत कैसे सर्वाइव करने वाला है। इसी पर आज हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। मेरा नाम है प्राची मिश्रा, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। Sanskriti IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इससे पहले आप सभी के लिए एक सूचना है। सूचना क्या है कि 15 अगस्त के शुभ अवसर पर आप सभी के लिए 75% का डिस्काउंट लाया गया है, तो जो भी बच्चे इसमें ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसके तहत आपको ये कोर्सेज उपलब्ध करवाए जा रहे हैं पीसीएस के एंड UPSC के। इसमें ये जो ऑफर है वो 10 से 17 अगस्त तक वैलिड रहने वाला है। चलिए देख लेते हैं। अमेरिका का इसराइल को सपोर्ट तो Iran के साथ खुलकर खड़ा हुआ चीन, क्या होने वाला है बड़ा युद्ध, इसी पर हम बात करेंगे। देखिए जो युद्ध की स्थिति बनी हुई है, आ, साल 2022-23 से बात की जाए, रूस, यूक्रेन, हमास, इसराइल, Iran भी शामिल हो गया है। अब यदि अमेरिका और चीन इसमें शामिल हो जाते हैं तो ये कंफर्म है कि आपका ये जो वॉर है ये वर्ल्ड वॉर में तब्दील हो जाएगा, because इसके बाद बहुत सारी कंट्रीज हैं जो दो गुटों में बढ़ जाएंगे एंड then फिर आपका ये जो यूएसएसआर आपको याद है उस टाइप की जो सिचुएशन है वैसी क्रिएट होने लगेगी, शायद बहुत ज़्यादा गुट आपको देखने को मिले यहाँ पर इस दौरान, ये जो युद्ध होता है उस दौरान, तो इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर चीन ने बोला कि जो संप्रभुता, सुरक्षा और राष्ट्रीय गरिमा है इसकी रक्षा में वह Iran के साथ रहने वाला है। उसने जो चीन के विदेश मंत्री थे वांग यी ने फोन कॉल पर 31 जुलाई को तेहरान में हमास प्रमुख इस्माइल हानिया की हत्या के बाद Iran के विदेश मंत्री से बातचीत करी थी। किसने? चीन के विदेश मंत्री ने। और उन्होंने आश्वासन दिया है कि यदि कैसी भी जरूरत उनको पड़ती है, चाहे वो हथियार से लेकर के हो, चाहे वो किसी अन्य चीजों को लेकर के, तो वो Iran के साथ खड़ा रहने वाला है। रीजन is that कि अमेरिका पीछे से सपोर्ट इसराइल को कर रहा है और चीन और अमेरिका इन दोनों देशों के कंधों पर बंदूक रख करके चला रहे हैं एक दूसरे की दुश्मनी निकालने के लिए। चलिए आगे देख लेते हैं। चीन ने दिलाया समर्थन का भरोसा। वोंग के हवाले से कहा गया कि चीन कानून के अनुसार अपनी संप्रभुता, सुरक्षा और राष्ट्रीय गरिमा की रक्षा करने और क्षेत्रीय शांति स्थिरता बनाए रखने के प्रयासों में Iran का समर्थन करता है। Iran के साथ घनिष्ठ संचार बनाए रखने के लिए तैयार है। लेकिन इससे पहले आप सभी से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि भारत को किसका सपोर्ट करना चाहिए यदि ऐसी सिचुएशन होती है तो, यानी कि भारत को Iran के साइड जाना चाहिए या भारत को इसराइल के साथ जाना चाहिए। ठीक है, यदि हम एंशिएंट में जाकर के देखें तो Iran और इसराइल दोनों के संबंधों को हमें पहले देखना चाहिए। भारत हमेशा वैसे इन मुद्दों पर तटस्थ रहता है, वो बहुत ज़्यादा इन पर कोई एक्शंस लेता नहीं है और ना ही खुल करके किसी का सपोर्ट करता है। ऐसा आपने हमेशा ही देखा होगा जब भी इस तरीके की स्थिति आती है तो। लेकिन अभी आप लोग मेरे को बताओ कि वाकई भारत को किसका सपोर्ट करना चाहिए। यदि वो बैक एंड से भी सपोर्ट कर रहा है तो उसको Iran की तरफ होना चाहिए या इसराइल की तरफ होना चाहिए। ठीक है, जस्ट मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि क्योंकि अमेरिका इसराइल की तरफ है, यदि अमेरिका के विरुद्ध हो जाता है तो फिर भारत को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होनी ही है, जो कि निश्चित ही है। लेकिन फिर भी देखते हैं। अराक्ची 2013 से 2010 तक परमाणु वार्ता में Iran के मुख्य वार्ताकार रहे हैं और Iran के राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियान ने रविवार को अब्बास अराक अराक्ची को देश का विदेश मंत्री नामित कर दिया था। ठीक है, तो इसलिए ये वाला जो पॉइंट होता है ना परमाणु वार्ता वाला, ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे देख लेते हैं कब शुरू होगा विश्व युद्ध। तो यहाँ पर पश्चिम की कुछ खुफिया एजेंसी है जिन्होंने बोला था, रिपोर्ट दी थी और बोला था कि 12 से 13 अगस्त के बीच में आप देखो कि यहाँ पर हमला हो सकता है। यह चर्चा इसराइल के प्रतिष्ठित अखबार जेरूसलम पोस्ट में चल रही थी। तो ये इसराइल का अखबार है जहां पर ये न्यूज आपकी क्या है प्रकाशित करी गई थी। इस बीच तनाव और टकराव के हालात हर तरफ दिखाई दे रहे हैं। इसका असर आप देखोगे पूरे विश्व पर पड़ेगा और स्थिति गंभीर हो सकती है पूरे वर्ल्ड की। चलो अब यहाँ पर कंपैरिजन कर लेते हैं थोड़ा सा, यदि युद्ध होता है Iran और इसराइल का तो देखिए दुनिया में युद्ध विशेषज्ञ सैन्य ताकत के मामले में इसराइल और Iran को करीब बराबरी का ही माना जाता है। ठीक है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स की बात करें तो Iran अगर दुनिया के चौदहवें नंबर पर आता है तो इसराइल आपका सत्रहवें नंबर पर है, यानी कि दोनों के बीच बराबरी का ही मुकाबला है। सेना, हथियार और विमानों के लिहाज से यदि बात करें तो एक दूसरे को अलग-अलग मोर्चों पर ये टक्कर देते हैं। किसी के पास न्यू टेक्नोलॉजी है तो किसी के पास कई ज्यादा विमान है। तो इस तरीके से दोनों की जो पावर है वो एक तरीके से सिमिलर ही हो जाती है। ठीक है, आगे देख लेते हैं यहाँ पर इनकी सैन्य शक्तियां किस-किस प्रकार से हैं। सबसे पहले कुल विमानों की बात की जाए Iran और इसराइल में, तो Iran में कुल विमान है पाँच सौ इक्यावन, वहीं इसराइल की बात करें तो यहाँ पर इसराइल के पास ज्यादा विमान है छह सौ बारह। तो विमानों की बात आती है तो इसराइल आपका आगे है। इसके बाद आता है Iran में लड़ाकू विमान की यदि बात की जाए तो Iran में एक सौ छियासी है, वहीं इसराइल में दो सौ इकतालीस है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट आपका आ जाता है हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर में देखें तो Iran के पास 129 हेलीकॉप्टर्स हैं, वहीं इजराइल के पास 146 हेलीकॉप्टर हो जाते हैं। टैंक की बात करें तो 1996 टैंक्स हैं किसके पास? Iran के पास, जो कि टैंकों में Iran जो है वो इजराइल को पछाड़ रहा है। 1370 टैंक किसके पास है? इजराइल के पास है। वहीं आ जाती है हथियारबंद वाहकों की, तो पैंसठ हजार सात सौ पैंसठ यहाँ पर हथियारबंद वाहक है किसके पास? Iran के पास। और इजराइल इसमें पीछे है क्योंकि इसके पास मात्र 43,407 वाहन है। Iran की बात करें मोबाइल रॉकेट प्रोजेक्टर में तो 775 है किसके पास? Iran के पास। और 150 मात्र किसके पास है? इजराइल के पास। तो देखो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी पावर कम होने लगी है। Iran 101 समुद्री बेड़ा है इनका और इनका सिर्फ 67। आगे बात करते हैं Iran में पनडुब्बी कितनी है तो 19 है, और वहीं इजराइल की बात करें तो मात्र 5 पनडुब्बी है। लेकिन इसके साथ सपोर्ट किसका है? अमेरिका का है, तो ये नहीं भूलना है। अभी तक जितने भी युद्ध हुए हैं यदि पास्ट में, तो अमेरिका ने बैकहैंड से सपोर्ट किया इजराइल को और इजराइल एक भी युद्ध हारा नहीं है, तो ये एक बड़ी बात हो जाती है। आगे बात कर लेते हैं सैन्य कर्मियों की। यहाँ पर Iran के पास आपके टोटल 6,10,000 सैन्य कर्मी हैं, वहीं इजराइल के पास 1,70,000 हैं। Iran में यदि सैन्य कर्मियों की बात करूं तो कितने हैं? 6,10,000, वहीं इजराइल में कितने हैं? 1,70,000। आ जाती है सुरक्षित फोर्स के आंकड़े की बात की जाए तो यहाँ पर 3,50,000 आंकड़ा कहाँ पर है? Iran में, और इजराइल के पास हो जाता है 4,65,000। वहीं अर्ध सुरक्षा बल की बात करें तो 2,20,000 है और इजराइल के पास 35,000 है। Iran का रक्षा बजट 9 अरब डॉलर का है तो इजराइल का 24 अरब डॉलर का है। इजराइल के पास अत्याधुनिक हथियार हैं वो ज्यादा हैं। पश्चिम एशिया में चारों तरफ से घिरे हुए होने के बावजूद वह अपनी लड़ाइयां लड़ता रहा है और जीतता भी रहा है। बेशक उसके पीछे अमेरिका ने उसकी मदद करी है और इस बार भी करने को तैयार है। लेकिन इन दोनों देशों के बीच कोई युद्ध हुआ तो Iran और इजराइल के बीच तक ही ये सीमित नहीं रहेगा, इसमें और भी ताकतें शामिल हो जाएंगी। साथ ही देश खुल करके साथ भी नहीं आएंगे तो उनके हथियार देश जो है उनके साथ रहेंगे, यानी कि उनको हथियार सप्लाई करते रहेंगे। इजराइल के साथ कौन है, चलो इसको देख लेते हैं। इजराइल के साथ पश्चिम एशिया के अंदर समर्थन नहीं मिलना है, अगर नहीं मिलता है पश्चिम एशिया के अंदर समर्थन, लेकिन उसके साथ अमेरिका रहेगा, फ्रांस रहेगा, ब्रिटेन रहेगा, जर्मनी समेत यूरोप के ज्यादातर जो देश हैं वो इसके समर्थन में रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया भी उसके साथ है। वास्तव में यही इस देश की ताकत है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी पावरफुल पावरफुल कंट्रीज हैं आपको देखने को मिल रही हैं, Australia, America, France, Britain, Germany सहित यूरोप के बहुत सारे देश हैं जो इजराइल का समर्थन कर रहे हैं यहाँ पर, और ये इसकी मेन पावर है। अब देख लेते हैं हम Iran के साथ कौन है। Iran की बात करें तो इसके साथ है फिलिस्तीन, तुर्की, लेबनान, सीरिया, कतर, ओमान जैसे देश और यहाँ पर रूस और चीन दो बड़ी शक्तियां हैं जो इसके समर्थन में खड़ी हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है। चाइना एंड रूस, रूस आप देख ही रहे हो यूक्रेन वॉर में वैसे भी आ, वो पूरी तरीके से संलिप्त है ही, लेकिन वैसे भी अगर चीन वहां पर है तो एक थोड़ी सी चिंता की बात हो जाती है इजराइल के लिए। ठीक है, Iran के साथ एक पॉइंट है कि इसके जितने भी पड़ोसी देश हैं मोस्ट ऑफ दी इसका समर्थन नहीं कर रहे हैं। चलो आगे आ जाते हैं। इजराइल के अंदर तक हमला करने की तैयारी में हिजबुल्लाह है। तो रिपोर्टर्स की माने तो Iran समर्थित हिजबुल्लाह ग्रुप इजराइल के अंदर तक हमला करने की तैयारी कर रहे हैं। उनका कहना है कि अब मिलिट्री टारगेट तक सीमित ये नहीं रहेंगे, सिर्फ मिलिट्री को टारगेट नहीं करेंगे, अब ये जनता को भी टारगेट करेंगे, वहां पर जो लोग हैं उनको भी टारगेट करेंगे, कैंप्स को टारगेट करेंगे, स्कूल को टारगेट करेंगे, ब्रिजेस को टारगेट करेंगे और उनको ये हिट करने वाले हैं। चलो, भारत में आयात और इकोनॉमी पर इसका असर आपको देखने को मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए है। देखिए, मिडिल ईस्ट में तनाव ने दुनिया की चिंता को बढ़ाने का काम किया है। ऐसा इसलिए भी कि कच्चे तेल यानी कि क्रूड ऑयल का आयात दुनिया भर में होता है और भारत की बात की जाए तो देश दुनिया में कच्चे तेल का तीसरा सबसे बड़ा ये उपभोक्ता है। 85% से ज्यादा जरूरत आयात पर इसकी निर्भर है। ठीक है, भारत अपनी जरूरत के कच्चे तेल का एक हिस्सा Iran से भी लेता है, ये याद रखिएगा। अब आ जाते हैं, Iran से होने वाले क्रूड ऑयल के आयात में गिरावट देखने को मिली है, लेकिन 2014-15 में देखो तो इनका व्यापार 13.13 अरब का था, वहीं इसके बाद 8.95 अरब डॉलर का भारतीय आयात भी था। ठीक है, इसमें 4 अरब डॉलर से ज्यादा का कच्चे तेल का आयात भी यहाँ पर किया गया है। 2019-20 की बात करें तो यहाँ पर व्यापार में तेज गिरावट देखने को मिलती है, लेकिन मुख्य रूप से क्रूड ऑयल का आयात 2018-19 में बात करें तो 13.53 अरब डॉलर की तुलना में गिर करके महज 1.4 अरब डॉलर रह गया था। 18-19 में 23.5 मिलियन टन ईरानी कच्चे तेल का आयात आपका किया गया था। इसराइल की बात करें तो भारत का व्यापारिक भागीदार सिर्फ Iran ही नहीं इसराइल भी है। साल 2023 में भारत का इसराइल के साथ 89,000 करोड़ रुपए का कारोबार रहा है। इसमें इसराइल में तराशे हुए हीरे, ज्वेलरी, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स, इंजीनियरिंग सामान ये सप्लाई करता है। ठीक है, वहीं इसराइल भारत को बड़ी मात्रा में सैन्य हथियार निर्यात करता है। ठीक है, तो क्या करता है ये, भारत को बड़ी मात्रा में सैन्य हथियार निर्यात करता है भारत से। Stockholm International Peace Research Institute के आंकड़ों के मुताबिक बीते 10 साल में भारत में इसराइल से रडार्स, सर्विलांस, लड़ाकू ड्रोन, मिसाइल समेत करीब 3 अरब डॉलर के सैन्य हार्डवेयर का आयात किया गया है। रूस, फ्रांस, अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा हथियार इसराइल से भारत ही खरीदता है। ठीक है, हथियारों के अलावा भारत इसराइल से मोती, कीमती पत्थर, इलेक्ट्रॉनिक्स जो उपकरण हैं, इलेक्ट्रिकल सामान हैं, उर्वरक हैं और रासायनिक उत्पाद हैं, ये भी आयात करता है। तो इन दोनों ही देशों पर भारत आपका निर्भर है। इसराइल पर इस टाइम थोड़ा सा ज्यादा है। तो अब आप देखिए कि यदि युद्ध की स्थिति होती है तो भारत को क्या क्या समस्याएं होने वाली हैं। इकोनॉमी पर असर आपका पड़ेगा। बहुत सारी कीमत है जिन पर वृद्धि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, इसमें स्पेशली आपका क्रूड ऑयल आ जाता है।
जो इस टाइम का सिनेरियो है, जैसे ही चीन अमेरिका इन्वॉल्व होते हैं तो ये विश्व युद्ध में आपका तब्दील हो जाएगा। फिर उसके बाद स्थिति आपकी बहुत ही ज़्यादा नाजुक होती हुई दिखाई देगी। बाकी आप क्या चाहते हैं, युद्ध से आज तक किसी का भला नहीं हुआ है। आप देखो बड़ी बड़ी सल्तनत यहाँ पर ढह गई हैं, समाप्त हो गई हैं, सिर्फ और सिर्फ विस्तारवादी नीति और इन सारी चीज़ों की वजह से। कुछ नहीं होता है, जनहानि होती है, आपकी भी इकोनॉमी खराब होती है और दूसरे देशों की भी होती है। तो इस तरीके से जहां तक हो शांति बनाए रखें पूरे वर्ल्ड में, मैं तो बस यही कहना चाहती हूँ। बाकी आपका क्या संदेश है या आप क्या सोचते हो इस बारे में लेकर के मुझे अवश्य बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.